जीस्टी पर राज्यों की सहमती बनाने के लिए आज कोलकता में राज्यों के वितमंत्रियों की एहम बैठक हो रही है। केंद्री वितमंत्री और जेटली ने आशर जताई है कि आगामी मौन्सून सत्र में जीस्टी विध्यक पास हो जाएगा। दिल्ली सरकार को संसधी सचिव बिल पर बड़ा जटका लगा है। को खतरा हो सकता है केंद्री परिवहन मंत्री नितिन गटकरी ने आज सड़क दुर्खट 9 में इजाफे को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा कि हम इस दिशा में कई कदम उठा रहे हैं कि कैसे इनमें कमी लाई जाए साथी उन्होंने कहा कि सड़क दुर्खट 9 में कम लाने के लिए सरकार जागरूपता अभियान भी चलाएगी दिली कैबिनेट से परिवहन मंत्री गुपाल राई ने इस सीफा दे दिया है वर्तमान स्वास्त मंत्री सतेन जैन को परिवहन मंत्राले की जिम्मेदारी दी गई है 36 गर के नरायंपुल में सुरक्षा बलों और नकसलियों के बीच जड़प हुई है नरायंपुल जिले और कोडा गाउन जिले के संयुक ददल को नकसल विरोधी अभियान में रवाना किया था अभियान के दोरान लगभग पाच अलग अलग जगों पर पुलिस और नकसलियों के बीच गोली बारी हुई इस दोरान पुलिस दल ने नकसलियों का शिवर भी ध्वस्त कर दिया जमू कश्मीर के त्राल में सुरक्षा बलो ने हिजबुल मजाहिदीन के कमांडर बुरहान वानी के ठिकाने का भाणा फोल किया है सुरक्षा बलो ने वहां से बड़ी मात्रा में हतियार और गोला बारूद बरामत किये हैं राश्पती ने तीन अफरीकी देशों की यात्रा के पहले चरण में घाना में दूव पक्षी वारता की और दोनों देशों के बीज तीन समझोतों पर हस्ताक्षर भी किये गए इन देशों को ऐसी मजबूत राजिनितिक व्यवस्ता के तोर पर जाना जाता है जहां लोगतरंत की जणे गहरी हैं और इन देशों की यात्रा का उद्देश इनके साथ व्यपारिक संबंधों सहेथ, उर्जा और सुरक्षा छेत्र को और अधिक पुक्ता बनाना है किसी भारती राज़पती की घाना और आईवरी कोस्ट की ये पहली यात्रा है, जबकि नामीबिया में किसी राज़पती की यात्रा दो दशक के बाद हो रही है तीन देशों के विदेश दौरे पर गए राश्टपति प्रवमुखर जी ने घाना के राजधानी अकराँ में स्थित कोआ में नूरुमा समाधी समारक पर श्रधा सुमन अरपित किये कोआ में नूरूमा ने ब्रिटेन से अजादी के लिए राष्ट का नितरुत किया था समाधी समारक उस जगा पस्थापित है जहां नूरूमा ने 6 मार्ज 1957 को आजादी की घोशना की थी नूरूमा ने पहले नव स्थापित देश के राष्टपती और प्रधान मंत्र के रूप में देश की सेवा का कार भी किया था राष्टपती ने आगुन तक पुस्तिका पर भी संदेश लिखा उसके बाद राश्पती प्रमुकरजी ने गाना विश्विद्याले के चात्रों को संबोधित भी किया अपने संबोधन में राश्पती ने ITEC चात्र विद्यों की संख्या में व्रिधी की घोशना की अमेर्की राश्पती बराक ओबामा ने कहा है कि ऐसे सपष्ट सबूत नहीं मिले हैं जिससे ये कहा जा सके कि औरलेंडो के हमलावर को आतंकी संखटन आईस से निर्देश मिल रहे थे उन्होंन कहा कि कलब में हुए हमले की जाच जारी है और पूरे हमले की जाच आतंकी घटना के तौर पर की जा रही है इस हमले में 50 लोग मारे गए थे फ्रांस में इस्लामिक स्टेट आतंकी सम्हू के प्रती जुकाओ रखने वाले एक व्यक्ति ने सोंबार रात एक पूलिसकर्मी की उसके घर के बाहर ही चाकू मार कर हत्या कर दी हत्या करने के बाद हत्यारा पुलिस कर्मी के घर में ही जाकर छिप गया और पुलिस कर्मी की पत्नी और बेटे को बंधक बना लिया बाद में पुलिस ने हमलावर को मार गिराया फ्रांस के राश्पती फांसी को हुलांद ने इस घटना की कड़ी निंदा की है होकी चैंपेंस ट्रॉफी में आज भारत का सामना दक्षिन कोरिया से होगा जर्मेनी से हुआ पहला मुकाबला भारत ने ड्रॉख खेला था और ब्रिटेन से मिली जीत के बाद बेल्जिम से हुए मुकाबले में भारती टीम को हार जेलनी पड़ी थी भारती टीम चौथे मुकाबले में हर हाल में जीत हासिल करना चाहेगी भारत को अगर मुकाबले में बने रहना है तो इस मैच में भारत को जीत हासिल करना ज़रूरी है रोलेड और्ल बेंस की टीम ने शुकरवार को होकी जैंपिन्स टॉफी में अपने अभियान की शुरुआत की थी अपने पहले मुकाबले में जर्मिनी को 3-3 से ट्रॉपर रोकने वाली भारती टीम ने शनिवार को दूसरे मुकाबले में ब्रिटेन को दो एक से माद दी थी लेकिन बेल्जियम से हार के बाद भारत की मुश्किले बढ़ गई है फ्रांस में इंदिनो फुटबॉल के मिनी विश्व कप के रूप में समझे जाने वाले यूरो कप 2016 के मुकाबले खेले जा रहे हैं ऐसे में इस प्रतियुकता के लिहाद से पूरे फ्रांस में सुरक्षा के कड़े बंदोबस किये गए हैं इस कड़ी में सुमबा को फ्रांस की सीना ने देश के उन प्रतिष्ठित स्थानों का दौरा किया जो सुरक्षा की दृष्टी से बेहत समवेधन शील है भारतिक रगट टीम का मुख्य कोच बनने की दौर में टीम इंडिया के पूर्फ कप्तान अनिल कुमले भी शामिल हो गए हैं अब नामों की छटाई के बाद सारे नाम सचिन तंदुलकस और अवगा उंगली और वीवेस लक्षमन वाली एडवाइजरी कमिटी को भेजे जाएंगे इसी महीने बोर काय समिती की बैठक होगी उस दोरान मुख्य खोचपत के नाम की घोशना कर दी जाएगी आज विशु रगदाता दिवस है इस मौके पर लोगों को रगदान के प्रती जागरू करने के मकसद से नई दिल्ली के इंडिया गेट पर एक वाग का आयोजन किया गया इस वाग के जरिये लोगों को स्वैचिक रगदान के लिए प्रोचसाहित करने का संदेश दिया गया इस साल रगदाता दिवस की थीम है Blood Connects Us All यानी रगद हम सभी को जोड़ता है आज गंगा दशैरा है ये जेश्ट शुक्र पक्ष की दश्मी के दिन ये त्योहर मनाया जाता है इस मौके पर लाखों की संख्या में श्रधालू, वरानसी, हरिद्वार, संगम और अन्य जगों पर आस्था की डुपकी लगा रहे है